आज हमारे साथ पेट और लीवर के बिसे पर बात करने के लिए स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर सचीन ह. डॉक्टर सचीन बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो डॉक्टर सचीन मौलूप से करनाटक से हैं परन्तु इस समय ये संतो के शहर छोटी हुश्यारपूर में अपनी सिवाई दे रहे हैं डॉक्टर सचीन इस समय आईवी हॉस्पिटल हुश्यारपूर में बतौर गैस्ट्रोलोजिस्ट और हैप्ट्रोलोजिस्ट के तौर पे अपनी सिवाई दे रहे हैं और ये एमडी मैडिसीन और डीएम गैस्ट्र हैं बाकि तरह से नमस्कार में बुलना चाहता हूं मैं बिसिकली करनाटका से हूँ मैंने मेरी MBBS Government Medical College मैसूर से किया उसके बाद मुझे PGA में एंटरेंस मिला MD Medicine करने के लिए All India में एक्जाम लिखी थी और उसके बाद मेरी सेवा जो है पंजाब चंडिगड में स्टार्ट होगी तीन साल मैंने MD Medicine PGA में किया उसके बाद मैंने साथी साथ DM Gastroenterology वही से किया So total six and a half years मैंने PGA में सर्व किया And then उसके बाद मैं six months पट्याला में भी काम किया And उसके बाद finally मैं होश्यारपूर में अभी as a gastroenterologist and hepatologist I.V. होश्यारपूर में मैंने जॉइन किया है जब आप होश्यारपूर आए तो क्या अलग देखने को मिला आपको चंडीगड से या PGA से यहां के लोगों में क्या अलग देखा आपने होश्यारपूर की लोग बहुत होश्यार है ठीके जैसे उसकी नाम में ही है होश्यारपूर की लोग बहुत सिंपल है जो मैंने देखा है, जो छोटी-छोटी चीजों में उनकी जादा खुशी रहती है और काफी नॉलेज़जबल भी है जैसे मेरी शहर है मैसूर, उसी की याद जरूर दिलाती है होशारपूर हमारी भी एक टायरटू सिटी है, छोटी सिटी है, स्मॉल सिटी है एक दूसरे को लोग जानते है यहां पर बरोसा रखते है और मेरी तीन साल, तीन माहिने हो गया होशारपूर में यहां की लोगों की साथ जो मेरा experience है काफी positive रहा है और मैं यहां पर साओ करने के लिए बहुत खुश हूँ मैसूर और बहुत famous शैर सर आपका भी जहां से आप यहां पहुँचे और हमारा शैर भी काफी famous है बहुत खुश है तो अब हम आते हैं लीवर और पेट पे यहां पे जब आए तो आपने मुखे रूप से कौन-कौन सी ब्मारियों को यहां पर ज्यादा देखा जो पेट और लिवर से जुड़ी थी पेट और लिवर की पंजाब में जो मैंने देखा है कि यहां पर आलकॉल संब्रदित जो ल यहां हेपेटाइटिस बी और जुड़ीटे की प्रब्लम कबजी की प्रोब्लम यो तो होते हैं लुगालवध्लाध्य प्रोब्लम होते हैं काफी मेंने यहां पर देखा है तो जैस यह हम आरे पंजाब की हैं खृणे के चुटी में जुटी खुश्यों में वो एल्कौहल का प्रियोंक करते है या धिर उसे यज七 शन का एक संकेत मांगते ठाल भंट मतें ले आते तो यह जो एल्कौहल है यह हमारे लीवर पर कितना एफड़् हर्जी आलकौहol जो आमतोर पर दारू बोलते हैं ये डबल हो की द्वारा डिकलेयर किया है एक टॉक्सिन है ठीक है तो इसकी वज़ेश जो जो नशा मिलती है वो शॉर्ट टाइम के लिए होती है ठीक कुछ घंटों के लिए आदमी को लगेगा कि मैं खुश हूं इनिबिशन कम हो जाती है ठ तो और ज्यादा अलगी स्टेट में चला जाते हैं जो उनको लगता है कि मैं खुश हूं बट एक्चुली आलकोहल की जो काफी से नेगेटिव एफेक्स होते वो बाद में और धीरे धीरे आती है तो जैसे कि रेगुलरली जो आलकोहल लेते हैं ग्रूप बना देते हैं रो लोगान ने हमें डेड़ किलोग्राम का पूरा लिवर दिया है बट लोग क्या करते हैं लोग रोज आलकोहल की यूज करते हैं और उनको पता भी नहीं लगता है कि उनकी लिवर धीरे धीरे खराब हो रही है एक दिन आती है जब उनकी लिवर अल्टिमेटली जवाब दे देती है एंड उस पॉइंट के बाद वह आउट ऑफ रीच हो जाती है जैसे पेट में पानी आना शुरू हो गया आंकों में पीला पीली आना स्टार्ट हो गया किसी को खून की उल्टी काला लेटर ना स्टार्ट हो गया आपने सुना ओगा या बेहोश होने लग गया उस बाद कर लेते हैं 25-50 साल तक उनका लिवर खतम हो जाती हैं दूसरा जो पैंक्रेश जो है एक जटके में बहुत ज्यादा दारुपी ते हैं उनके अक्यूट पैंक्रेट्रेक्टिक करके ना बहुत खतरनाग बीमारी होती है हमारी पास अब कि आस्पटाल में दो मरीग है की कैंसर में भी बदल सकती है सो इस तरह कि जो लोड यहां पर है और इंडिया में एक केरला में है अलकोहल की जो प्रोब्लम है बाकी और बाकी स्टेट्स में इतना है नहीं कि अच्छी ने एक चीज में पूशना चाहूंगा जैसे कि आम तोर पे लोगों को हाट अटेक आता है क्या ऐसी कोई बीमारी है कि लिवर का अटेक आजाता है लोगों को अचानक मौत हो जाती है अचानक तो नहीं होती है ठीक है इसको ना क्यूट लिवर फेलियूर बोलता ह जो आज कल बारिश आ गया ठीक है बारिश के बाद हैपेटेटिस ए और हैपेटेटिस ए की बिमारिया बहुत देखे हमने उसमें कई लोगों को गिने चनुलोगों को अप्यूट लिवर फेलियूर हो सकती है उसमें अचानक से पेट में पानी भर गया पीलिया आ गया बेह लिवर के अटाक असच नहीं होती है वह बहुत रेरी है अक्यूट लिवर फेलियूर और यह जो जो जाता है लोगों को पीलिया हो जाता है इसके पीछे मुख्य रूप से क्या कारण होता है पीलिया जो है वह बहुत ही बड़ी टॉपिक है अपने आप से तो पीलिया कही कारण की वज़े से हो सकते जैसे अक्यूट है पेटेटिस मेंने बता है है पेटेटिस ए और ये डेंग्यू में हो सकती है आज कल बारिश की बाद वह भी बहुत कॉमन हो गया एंड लेप्टोस पहला मैलेरिया स्क्रब यह कुछ बीमारिया है जो एक दूसरे से फैल सकती है और यहां पर आलकॉल की वज़े से ही है जिनको सिरोसिस हो गया उसके बाद डिकम्पेंसेशन हो गया उसमें जॉन्डिस हो सकती है अक्यूट लेवर फैलियूर में भी जॉन्डिस हो सकती है और काला पीलिया जह ले इस एरिया में जो पॉपलेशन है 30s 40s की जो है पीलिया पर से कोई घबराने वाले चीज है नहीं बट उसका वज़ा कौन से हो पता करके उसके आगे बढ़ना होता है जब पेट की जो गंभीर बीमारियां आजकल निकल कर सामने आती है हमारे शहर की लोग दूर दराज शहरों में भागते हैं बड़े शहरों की और भागते हैं क्योंकि यहां पे उन्हें अच्छे डॉक्टर नहीं मिलते हैं या फिर वो जो भी मिशिनरी प्रयों करते हैं हम घाव्जट्र डिपार्टमेंट की उलसे अन्डोस्कोपी है क्लोनस्कोपी एर्सीप कि यह सब इस्वाईं कहीं हैं मिल पा रही है हमारी इवी होस्पेटल में सब पर यंदोस्कोपी सिओमोडुस्कोपी कॉल्नस्कोपी यार्सीपी अन्डाज कर लोगों को बहुती कॉ वर उसको असेस करने के लिए फाइब्रो स्केन यह सारी सुविधाय हमारे पास अवेलबल है फाइब्रो स्केन के लिए भी बड़े शाहरों के और लोग भागते हैं यह सुविधाय भी प्लग दे आपके पास यहां पंजाब में आम तोर पे लोग खाने पीने के ज्यादा शुकीन है वो आइस क्रीम भी खा लेते हैं साथ में गोल कप्पे भी खा लेते हैं अगर साथ में रेडी इडली डोसा का हो तो भी खा लेते हैं साथ में चाप के रेडी हो तो भी खा लेते हैं अगर बर्गर कि थे काना जाए है किसा हुँ जो कि इनके पीस ओन टर जवाब चुपी हुई हुई है सवने कि जो जो ही लाइफस्ट्टाइल जो है आज कल सब को फास्ट फास्ट चाहिए खाना 5 मिनिट के अंडर खतम करना चाहिए, खाना पांच मिनिट के अंदर बनना चाहिए, उसमें बहुत टेस्टी होना चाहिए, उसमें स्वात जादा होना चाहिए, उसमें ओईल जादा होना चाहिए, उसमें मसाला जादा होना चाहिए, हमारी जो इनसान की जो शरीर जो बनी हुए, इन सब चीजो को डाइज़स्ट करने के लिए नहीं बनी हुई है हमने खुदादत बनाया है कि हमारी खाना इतना टेस्टी हो जाए इतना स्पाइसी हो जाए यह अब अगर कभी एक बार आपने प्रेंट्स के साथ खुशी मनाने के लिए कई बाहर खा के खा लिया तो ठीक है that is okay वो हमारी बॉडी जो है वो अडजस्ट कर लेगी बाकि हमारी जो रुटीन खाना होना चाहिए घर में बना हुआ साफ सुत्रा खाना होना चाहिए कम मसाला कम तेल के साथ खाना हमेशा अराम से बैठ के 15-20 मिनिट खाना चाहिए slowly slowly and 8 बज़े 9 बज़े के बाद अवाइड करनी चाहि यह western culture जो है food on the go यह हमारी इंसान की digestive system उसके लिए बनी नहीं है आप जितना यह सब करते रहोगे हमारे digestive system को problem ज़रूर खड़ा करोगे हमारे लीवर को सॉस्त रखने के लिए पेट को बिल्कुल सही रखने के लिए तंदृस्त रखने के लिए अब हमारे दर्शकों को कु अब जितना अच्छा उसको चलाओगे उतना अच्छा long term के लिए वो चलेगा advice तो simple है ठीक है alcohol से दूर रहिए ठीक है जो हमारी खाना जो है बाहर का खाना जितना हो सकते हो उतना कम रखिए घर में बना हुआ साफ सुत्रा खाना खालीजे और तलीवे चेस तोड़ा कम जो सकते है उतना कम रखिए महिने में एक बार दो बार देट इस ओके बट जो रोटीन में खा कर लिया हफते में तीन चार बार कर लिया रोटीन उससे डेफिनिटली दूर रहना चाहिए बाकी काला पीलिया जो आपने बताया उसके बारे में आपको थोड़ा अवेर होना क्योंकि यहां पर आप किसी फैमिली मेंबर को पता लगया कि काला पीलिया है अपना टेस्ट आप जरूर करवा लिजिए अपना बोडी वेट मेंटेन कर लिजिए ठीक है मैंने जितना देखा यहां पर बहुत ज़्यादा क्यालरिस की इंटेक है तलिवे चीजे बहुत सिटी ही है आप देख सकते हैं हार्ट की बीमारिया पिछले 20-30 साल में जैसे प्रॉब्लम हमने फेस किया है अगले 20-30 साल में लिवर में भी यही होगा तो जितना अच्छा डायेट रखोगे उतना सिहत रहोगा और बड़ी बात यह है कि अगर आपके मन में कोई भी सवाल है पेट और लिवर को लिए करके तो आप एक तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं और अगर आप इस तरह की किसी विमारियों से गरस्त है जो पेट और लिवर से संबंदित है और उसके लिए बड़े शहरों कि और भाग रहे हैं तो डॉक्टर साव आपकी अपने शहर क कि अंदर भी अपनी OPD की सिवाएं दे रहे हैं डॉक्टर मैं सही हूं हां जी हां जी कहां आप अपनी OPD की सिवाएं दे रहे हो और समय क्या है यह भी हमारे दर्शुकों को जूरूर बिता दे मैं आवी होस्पिटल में दस से साठे तीन बज़े तक अवेलबल हूं बाकी जो शेहर की अंदर जो लोग रहते हैं उनकी बेनेफिट के लिए शाम को चार से छे बज़े सिविल हूस्पिटल के ओपेसेड शर्गून मेडिकल स्टोर है वहाँ पे भी हमारे इवनिंग ओपेड़ी चलती है हाँ बिलकुल सिविल हूस्पिटल से जब आप प्रवाजचों की और बढ़ते हैं तो जहाँ सिविल हूस्पिटल के दिवार खत्म होते हैं बिलकुल उसके सामने रूट के दूसरे तरफ सर्गून मेडिकल हॉल है और उसी सरगुल मेडिकल इस्टोर या होल की अंदर डॉक्ट साहब 4-6 बजे तक सहरवासियों की सेवाओं के लिए उपलब्ध होते हैं वहाँ आप आ सकते हैं अपनी पर्ची बनवा सकते हैं और इनसे सुझाव मस्वरा ले सकते हैं इलाज करवा सकते हैं और वो भी बिलकुल नॉमिनल सा फीस है इनका वहाँ पे ओपेडिवे और उसके बाद ये जितना अपने प्रोफेशन से प्यार करते हैं उससे कहीं ज़्यादा ये अपने मरीजों के लिए गंभीर भी हैं क्योंकि ये अपने मरीज की बढ़ोतरी नहीं करना चाहते हैं और जो व्यक्तित्व अच्छे होते हैं उनकी इलाज में अच्छाई खुद जलगती है अन्त में अगर आफ हमारे शेहरवासनु से कुछछ अपील करना चाहते हैं तो कर सकते हैं हमारी अपेल तो यही होगा कि आप अपना खाने पीने का जरूर ध्यान रखिए ठीक है रोज कुछ ना कुछ एरोबिक एक्टिविटी जो बोलते हैं ब्रिस्क वाक करना या नॉर्मल वॉक ही करना जरूर हफते में पांच दिन वो जरूर रखिए and definitely alcohol और नशे से आप दूर रही है आपकी लिवर definitely आपके साथ देगा और हम आपको रुकी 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 जाना कहीं नहीं है हम आपको इनका address और इनके क्लिनिक का timing सब कुछ बता दे यह आप नोट कर लिजिए और हमें देजिए इजाजत तब तक के लिए जैहिंत जैभारत